Hello everyone, you are watching AMU Studios and this is your host Ahmed Hussain. आज मेरे लिए मैं बेसिकली मेरे कुछ दिनों से मेरे क्लाइंट मुझे फ़ोन कर रहे थे मेरे यूट्यूब वीडियोस देखने के बाद में। वो लखनऊ से ही थे। वो बेसिकली एक फोर व्हीलर कंपनी है। फोर व्हीलर कंपनी बेसिकली वो डाला वगैरह जैसे नहीं होते हैं जो डीलर डिस्ट्रीब्यूटर बनाते हैं अपने। वो मुझे कॉल कर रहे थे। उन्होंने मेरा एक ऐड सुना था तो उसी सिलसिले में मैं उनके पास में गया था। बेसिकली उनको ये नहीं पता था कि वो मेरा ऐड है बनाया हुआ। तो मैं एक स्टोरी आपको बताता हूँ। मैं जब उनके शोरूम पे गया, इंदिरा नगर लखनऊ में उनका एक शोरूम है वहाँ पे, और मैं जब वहाँ गया तो उन्होंने मुझे बिठाया, बड़ी इज़्ज़त दी। वो कह रहे मैंने आपके वीडियोस देखे, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मैं मैं चाहता था कि कोई लखनऊ में ऐसा मिल जाए जो हमारे, उनका बेसिकली मेन जो ब्रांच है वो ब्रांच ऑफिस जो है वो लखनऊ में ही है, जो मेन उनका आर ओ बोलते क्या बोलते जो भी है। तो <clears throat> मुझे इतने नाम नॉर्म्स याद नहीं रहते, नाम जो है। तो उन्होंने मुझे एक ऑडियो सुनाया <laughs> और बेसिकली वो ऑडियो हम लोगों ने टाटा एस के लिए दिवाली में बनाया था, जिसमें उनके कुछ ऑफ़र ऑफ़र थे, वही उनको काफ़ी अच्छा लगा था। तो उनको ये नहीं पता था कि जिनसे आप बात कर रहे हैं ये ऑडियो उन्होंने ही बनाया है। तो वो उन्होंने मुझे सुनाया, मैंने कहा सर ये ऑडियो तो मैंने बनाया। फिर मैंने उनको दिखाया कि सर देखिए इस इस तरीके से हम लोगों के पास में काम आता है और डायरेक्टली कस्टमर हम लोगों से मिल नहीं पाता है, तो इसी की वजह से मैं इस तरीके के एपिसोड बनाता हूँ ताकि कस्टमर डायरेक्टली हमारे पास आ सके। और बहुत सारी शॉप्स ऐसी होती हैं, बहुत सारे जो हमारे क्लाइंट्स हैं वो लोग ऐसे हैं जो थर्ड पार्टी क्लाइंट जिसको क्लाइंट जिसको हम लोग बोलते हैं, थर्ड पार्टी क्लाइंट क्या होते हैं, को कहीं से काम उठाते हैं और हम लोग से काम कराते हैं और उनसे बाद में उनको वो पहुंचाते हैं। तो खैर डायरेक्टली उनसे मेरी बात हो गई। तो कहने का मतलब ये है कि देखिए एक फ्रस्ट्रेशन लेवल कहाँ तक हम लोग का पहुँच गया है कि भाई हम लोग खुद ही वीडियोज़ बनाते हैं और उसके बाद में यूट्यूब चैनल बनाते हैं और यूट्यूब चैनल पर डालने के बाद में आप सब लोगों को बताते हैं कि हम लोग देखिए ये काम कर रहे हैं, हम लोग वो काम कर रहे हैं फलाना। तो इतने सालों के बाद काम करने के बाद भी सिला अगर आपको ये मिले कि आपको कोई पहचानता नहीं है, आपने डिस्कवरी, नेशनल ज्योग्राफिक, आपने फिल्मों के लिए काम किया, आपने टीवी एड्स के लिए काम किया, कार्टून के लिए आपने काम किया, दूरदर्शन के लिए, थिएटर के लिए, और तमाम पता नहीं क्या क्या आपने कर लिया, <coughs> लेकिन फिर आपको हुआ क्या, आपको कोई नहीं जानता। तो मुझे आज ये बात का एहसास हुआ कि अपनी पब्लिसिटी भी, यानी कि अपने आप को बेचना भी आपको आना पड़ेगा सही वे में, गलत मतलब ना समझिएगा आप लोग बेचने का। तो ये आज मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। बेसिकली कुछ दिनों पहले हम लोगों ने डिस्कवरी के लिए एक नरेशन बनाया था, एक ऑडियो था वो बनाया था। तो वो कैसे बना था, वो किस तरीके का वॉइस कैसे उसमें बैलेंस मैंने की थी, कैसे किस तरीके, फिर उसके बाद में उसका जो वीडियो बना था वो भी आपको मैं दिखाऊंगा कि कैसे वीडियो बन के आया था। Discovery Channel जो दो दशक से है आपकी पहली पसंद, वो पूरे कर रहा है भारत में अपने 20 सुनहरे बरस। इस मौके पर हम आपको ले जा रहे हैं वहां जहां से शुरू हुआ ये सिलसिला, वो बेहतरीन शोज जिन्होंने आपके दिल में जगह बनाई और आपको दुनिया दिखाई एकदम नए नजरिए से।
हम ला रहे हैं उन्हीं 20 बरसों के चुनिंदा शोज का खजाना, जिन्हें परिवार के साथ देखना होगा ऐसा जैसे लौट आया हो अनगिनत यादों का कारवां। कैसा लगा मेरा ऑफिस? तो देखना ना भूले Discovery Channel के 20 बरसों का जश्न इस शनिवार और रविवार सुबह 8 से शाम 6 बजे तक लगातार सिर्फ Discovery Channel पर। डिस्कवरी पर काफ़ी चला भी है और उसका काम ख़त्म, लेकिन मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बना दिया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। और किस माइक से रिकॉर्ड करें, ए के जी से, श्योर के एस एम फिफ्टी एट से, या नॉयमन के T L M one zero two से रिकॉर्ड करते हैं इस वाले से। देखिए मैंने इसका एक एपिसोड बनाया भी था, आपने शायद देखा भी हो। चलिए इसी से रिकॉर्ड करते हैं। ये है क्या बेसिकली Discovery Channel, जो दो दशक से है आपकी पहली पसंद, वो पूरे कर रहा है भारत में अपने 20 सुनहरे बरस। तो चलिए बोलते हैं इसको, <clears throat> देखते कैसा आया। One two three four five six seven eight nine ten. ये जो आप साउंड सुन रहे हैं वो बेसिकली इस माइक की है। सबसे पहले स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट फाइनल होके जब आ जाती है हम लोग के पास में, तो स्क्रिप्ट जब फाइनल हो गई तो उसके बाद में हम लोग उसको पढ़ते हैं, दो तीन बार पढ़ते हैं उसको, अलग अलग वेरिएशन में पढ़ते हैं और अलग अलग टोन में उसको भेजते भी हैं हम लोग चैनल के पास में, एडिटर्स के पास में, ताकि वो साउंड को हम लोग को लगा सके। तो देखिए एक साउंड का ये भी हो सकता है। Discovery Channel जो दो दशक से है आपकी पहली पसंद, वो पूरे कर रहा है भारत में अपने बीस सुनहरे बरस। इस मौके पर हम आपको ले जा रहे हैं वहां जहां से शुरू हुआ ये सिलसिला, वो बेहतरीन शोज जिन्होंने आपके दिल में जगह बनाई और आपको दुनिया दिखाई एकदम नए एकदम वो बेहतरीन शोज जिन्होंने आपके दिल में जिन्होंने जिन्होंने वो बेहतरीन शोज जिन्होंने आपके दिल में जगह बनाई। एक टोन ये भी हो सकता है, जैसे मैं अभी बोलने जा रहा हूँ, थोड़ा सा इसको और डीर डीपर करिए, डार्क करिए। Discovery Channel जो दो दशक से है आपकी पहली पसंद, वो पूरे कर रहा है भारत में अपने बीस सुनहरे बरस। <clears throat> फिर इसमें एक Sink Sound है। कैसा लगा मेरा ऑफिस? <clears throat> सबसे अहम चीज़ क्या होता है कि आपको अपना पिच याद रखना होता है। जिस टोन में आपने इसको शुरू किया था, जिस पिच पे, जिस लेवल पे, जिस एनर्जी के साथ आपने शुरू किया था, शुरू से आखिर तक आप उसको वही एनर्जी मेंटेन रखेंगे। <clears throat> अच्छा, बेसिकली क्या है कि ये रूम जो है मेरे स्टूडियो के नीचे का है, ऊपर कुछ मेरा काम चल रहा था तो जिस वजह से मैं नीचे बैठा हुआ था, तो थोड़ा साउंड प्रूफ नहीं भी है, तो ऑडियो की क्वालिटी वो नहीं आएगी जो बेसिकली आनी चाहिए थी, जो मेरे स्टूडियो के अंदर, जो साउंड प्रूफ एरिया के अंदर, यहाँ पे बेसिकली दीवारों से टकरा के वॉइस जो है वापस आ जाती है। लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको समझ में आना चाहिए कि हम जो कर रहे हैं वो काम उसका सेंस क्या है, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोग को। तो चलिए इसको बोलते हैं।
Discovery Channel जो दो दशक से है आपकी पहली पसंद, वो पूरे कर रहा है भारत में अपने 20 सुनहरे बरस। इस मौके पर हम आपको ले जा रहे हैं वहां जहां से शुरू हुआ ये सिलसिला, जहां से शुरू हुआ ये सिलसिला।
लखनऊ में ठंडक शुरू हो गई तो अपने आप को बचा के रखिएगा।
वो बेहतरीन शोज जिन्होंने आपके दिल में जगह बनाई और आपको दुनिया दिखाई एकदम नए नजरिए से। हम ला रहे हैं उन्हीं 20 बरसों के चुनिंदा शोज का खजाना, जिन्हें परिवार के साथ देखना होगा ऐसा जैसे जिन्हें परिवार के साथ देखना होगा ऐसा जैसे लौट आया हो अनगिनत यादों का कारवां।
कैसा लगा मेरा ऑफिस? कैसा लगा मेरा ऑफिस? कैसा लगा मेरा ऑफिस? कैसा लगा मेरा ऑफिस? तो कैसा लगा मेरा ऑफिस? <coughs> ये Sink Sound है तो अलग अलग वेरिएशन में बोल दीजिए।
तो देखना ना भूले Discovery Channel के 20 बरसों का जश्न इस शनिवार और रविवार सुबह 8 से शाम 6 बजे तक लगातार सिर्फ Discovery Channel पर।
तो चलिए एक ये तरीका हो गया है। अब मैं वापस अपने कॉलर माइक पे स्विच कर गया हूँ, तो साउंड आपको थोड़ा सा अलग लग रहा होगा, और इसको मैं रख देता हूँ किनारे। और इस जो ऑडियो का जो ट्रैक है इसको मैं एडिटिंग ट्रैक पे ले लेता हूँ। अपने क्यूबेस 9 मैंने बेसिकली इंस्टॉल किया है, लेकिन अभी वो रफ वर्जन है, यानी कि ट्रायल वर्जन है, तो अभी मैं इसको टेस्ट टेस्ट कर रहा हूँ। तो ये जो ऑडियो है ये क्यूबेस 9 के ऊपर मैं इसको एडिट कर रहा हूँ, देखते हैं कैसा होता है। वो अजनबी हसीना से यूं मुलाकात
ले ले, उसके फल से जो चाहे मुस्तफ़ा।
क्या है यार। तो ये मैंने साउंड जो है वो YouTube वीडियो के ऊपर से उठा लिया है और वापस से पेस्ट कर देता हूँ मैं इसको। तो ये आ, मैंने वापस से इसको अपने एडिटिंग ट्रैक पे ले लिया है और मैं एक इसका <laughs> वीडियो जो बना था वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। इसी तरीके से ऑडियो बोले जाते हैं अलग अलग वेरिएशंस में, अलग अलग तरीक़ों से, अलग अलग वैरायटी के साथ में। आप लोग अपनी आवाज़ को बैलेंस, देखिए आवाज़ किसी की मोटी पतली इन सब से किसी की अच्छी ख़राब नहीं होती है। जिसकी आवाज़ बैलेंस हो गई, यानी कि एक जिस पिच पे आपने शुरू किया, <clears throat> अभी तो मेरा थोड़ा गला सही नहीं है, तबीयत थोड़ी सी गड़बड़ है, तबीयत इन द सेंस वो खांसी वासी थोड़ी सी कोल्ड हो गया था, जिस वजह से नाक भी थोड़ी सी बंद है, तो जिसकी वजह से थोड़ा सा साउंड नहीं बना मेरा, थोड़ा सा और डीपर साउंड है, इससे ज़्यादा क्लियर साउंड है। <clears throat> आप लोग अपनी आवाज़ को बैलेंस करिए और जो वीडियो आपने देखा आप सुन के मुझे बताइए कैसा लगा आपको, और अगर कुछ आपको ख़राब लगा हो तो प्लीज़ डिसलाइक कर दीजिएगा, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा।
अगर जो मुझे प्यार करते हैं वो मुझे अपना समझे, जो मुझे मुझसे नफ़रत करते हैं वो भी मुझे अपना ही समझे, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। तो ये है बेसिकली तरीका यही होता है भाई, आप देखिए कैसे भी बोलिए। अच्छा, मैं नए लोगों से ये कहना चाहूँगा जो इस इंडस्ट्री में आना चाहते हैं, पेशेंस रख के आइएगा, क्योंकि यहाँ पे रिजेक्शंस बहुत हैं। नाइन्टी परसेंट आपको रिजेक्शंस मिलेंगे, आप मोटिवेट नहीं हो पाएंगे अपने आप से, कोई आपको एंटरटेन नहीं करेगा। लेकिन अगर करना है, कुछ चाहते हैं, कुछ बनना, कुछ पाना, कुछ हासिल करना, तो बस लग जाइए, हार मत मानिए और कर लेंगे यार। आवाज़ किसी की ख़राब नहीं होती। डिक्शन, प्रोनाउंसिएशन, जो आप वर्ड बोल रहे हैं उसमें क्लियरिटी कितनी है, <clears throat> प्लस, आपकी आवाज़ कितनी बैलेंस है, जिस पिच पे भी आप बोल रहे हैं, जिस पिच पे भी आप काम कर रहे हैं, जो आपकी स्क्रिप्ट है शुरू से लेकर आखिरी तक, आखिर तक आपको वही पिच मेंटेन करनी है। और बड़े-बड़े लोग हैं, उनकी बातें सुनिए, उनको समझिए, उनसे मैं तो अभी भी बहुत सारे लोगों को सुनता हूँ, देखता हूँ, बात करता हूँ लोगों से, समझता हूँ कि कैसे क्या करना है, किस तरीके से कैसे सारी चीज़ें और करनी हैं। तो ये ऑडियो हो गया। अब मैं आपको अच्छा एक काम करिएगा, <clears throat> ये जो वीडियो मैंने बनाया है ये अब मैं फाइनल करके आपको पूरा एक लगा देता हूँ। तो अगर ये एपिसोड आपको अच्छा लगा, कुछ समझने को मिला, कुछ सीखने को मिला, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिए, ताकि मैं और इस तरीके के एपिसोड आपके पास लेकर आता रहूँ, बनाता रहूँ, और आप लोग भी कुछ समझते रहें, कुछ देखते रहें। मुझे दुआओं से नवाजिए, दुआ करिए कि तबीयत सही हो जाए। एंड प्लीज़ शेयर करिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जो अच्छा, जो नए जो छोटे छोटे एड्स जो बनाते हैं मेरी तरह, जो, जो हर, हर तबके को लेके साथ में चलते हैं। अ, मैं तो बड़े क्लाइंट से ज़्यादा छोटे क्लाइंट की तरफ मैं ज़्यादा मुतवज्जे होता हूँ, क्योंकि वो मुझे छः महीने रगड़ा देगा। अगर मैं स्टार के लिए काम करूँगा तो, तो स्क्रिप्ट ही उसके एक महीने में आती है। तो खैर बहरहाल, तो छोटे छोटे एड्स जो हैं तो वो बनाने वाले अब थोड़ा लग जाएं, क्योंकि न्यू ईयर आ रहा है <clears throat> और न्यू ईयर में काफ़ी काम होता है। अपनी आवाज़ों को बचा के रखिए। And so far so good. मुझे दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।
Discovery Channel जो दो दशक से है आपकी पहली पसंद, वो पूरे कर रहा है भारत में अपने 20 सुनहरे बरस। इस मौके पर हम आपको ले जा रहे हैं वहां जहां से शुरू हुआ ये सिलसिला। वो बेहतरीन शोज जिन्होंने आपके दिल में जगह बनाई और आपको दुनिया दिखाई एकदम नए नजरिए से। हम ला रहे हैं उन्हीं 20 वर्षों के चुनिंदा शोज का खजाना, जिन्हें परिवार के साथ देखना होगा ऐसा जैसे लौट आया हो अनगिनत यादों का कारवां।
कैसा लगा मेरा ऑफिस?
तो देखना ना भूले Discovery Channel के 20 वर्षों का जश्न इस शनिवार और रविवार सुबह 8 से शाम 6 बजे तक लगातार सिर्फ Discovery Channel पर।